नमस्कार दोस्तों मैं आमित चोदरी एक बार फिर आपका हर दे का विनादन करता हूँ Class 5 Maths The Fish Tale का ये next वीडियो और आज का टॉपिक है Women's Mean Car Bank जिसमें हम लोग सीखेंगे Bank के बारे में और ये Mean Car Bank के बारे में जानेंगे Loan, Interest, EMI के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे और Problem Solving जो एबिलिटी है हमारी उसमें Addison, Substraction, Multiplication और Division का यूज करके सवालों का जवाब देंगे सब्सक्राइ बारे में जानकारी जानकारी प्राइब कर देंगे The term bank is derived from the old Italian word banca meaning a bench It referred to the public benches where money changers used to sit for exchanging coins or bills in the marketplace But it's the goldsmiths of 17th century London who developed banking in its modern form The goldsmith who used to store wealthy clients gold in their private vaults जब बने लेग डिए जदे लेग्ट आफ लेग्ट नेग्ट राफ स्रॉविस और प्षाय कि गज़ पर्शाव सो ऑज़ उवा है जवा बाफ जड़ इलेखेग ज़िस अगया है पर्ड़ और्नाव और्म आठना रर्ती ग dressed और्म्मेश, और बेन्ग गर्म्मीश, और बॉलिंग here देधें का विल्मेश द सक्काश्ट रर टापी Confeder के सांht 誰 को का का इप क् pigs जेखेंraw कि दो आपनेशा प्रेमेश सर्वेश लेवनें जेंड़ द ranged Member जैसा कि हम लोग बैंक की सुरुवात के बारे में जाना जो की इटली में इसकी सुरुवात हुई है तो यह तो बैंक हो गया जो हम लोग आसपास जो देखते हैं बरीविट बिल्डिंग होती है और उसमें हम पैसे का आधान-परदान करते हैं लेकिन एक आपकी सामने है उमे मिनकर बैंक इसमें क्या होता है जो आसपास काम करने वाले कुछ मेंस मिलके एक ग्रूब बनाती है स्वेम सायता समो यानि वो आपस में ही कुछ पैसे कलेक्ट करते करते एक बड़ी रकम कलेक्ट कर लेती है और जब भी जिसको जरूरत होती है तो वो वहां से ले जाती है अपने काम को पूरा करने के लिए उसके बदले में कुछ इंट्रेस्ट देती है तो ये लोन के तौर पर यानि कर्ज के रूप में लेती है और उसका इंट्रेस्ट देती है तो आपके सामने loan और interest क्या है ये में बताता हूँ loan to meet our needs the amount we borrow from the bank or elsewhere is called loan जब हम किसी से अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए कर्ज लेते हैं चाहे वो bank से हो चाहे वो स्वेम साहता समू जैसे कि मीन कर bank है या और भी cooperative bank या किसी साहुकार से या गाउं में किसी और से दोस्तों से जो कर्ज हम लेते हैं अपनी जरूरतों के लिए वो loan कहलाता है वहीं interest क्या है जब हम जो extra amount pay करते हैं जो कर्ज लेते हैं और उसको लटाने में हम कर्ज के साथ साथ उससे कुछ अधिक money जो pay करते हैं वही interest कहलाता है the extra amount that is returned to repay the loan or principal amount is called interest और एक बारवार सुनने में आज कर आता है EMI इसका मतलब है जो monthly installment हम लोग payment करते हैं loan और उसमें जूरे हुए interest को जोर के उसका monthly installment बनाते हैं और वो हर महिने के खास तारिक को हम लोग pay करते हैं वहीं EMI है EMI आपके chapter में direct अभी नहीं पूछा गया है लेकिन जो pay back every month जो करते हैं वही EMI होता है और तों के swim साहता समों के तरज पे ही इन्होंने mean car women यानि fisher women जो हैं वो मचलियों के नाम पे mean का मतलब मचली होता है तो mean car bank के सुरुवात की है तो इसमें इन्होंने क्या किया है 20 women's का 20 fisher women का एक group बनाया है जो की every month 25 rupees save करती है तो आपके लिए एक सवाल है ये simple multiplication का सवाल है जो की every month का आपको पता है 25 rupees और आपको ये भी पता है की group में कितने member हैं 20 member है तो how much money does the group collect आप क्या करेंगे simply multiply करेंगे 25 into 20 इसका जो है rupees 500 एंसर आएगा वहीं आपका दूसरा सवाल है ये how much money will be collected in 10 years तो 10 years में कितना money collect होगा ये पता कीजिए जैसा कि हम लोग जानते हैं 1 year में 12 month होता है तो हम लोग भी यहां simply multiply करेंगे 500 into 12 तो आपको 6000 आएगा इसको आफर आप में multiply कर लिजेगा लेकिन आपको 10 years का निकालना है तो आप क्या किजिएगा इसको 10 से again multiply किजिए तो 6000 into 10 that means 60,000 जैसा कि हम लोग loan और interest के बारे में जानते हैं तो अपनी जरूतों को पुरा करने के लिए जो group बनाया गया था जो sum बनाया गया था जो money collect किया गया वो किसी को भी जब जरूरत होती है तो उसको पैसे देते हैं कर्ज के रूप में और उसके बदले थोरा सा ज्याइदा कर्ज में जो लिया और उससे ज्याइदा एमांट है वो interest के रूप में लेते हैं तो वहीं उनके समुव में gracie को net के लिए जरूरत था तो उन्होंने 4000 रूपीज लोन लिया और फिर वो every month करके 1 year 345 रूपीज जो है back कर रहे हैं यानि return कर रहे हैं तो उसका जो है कितना payback करेगा इसमें हम लोग क्या करेंगे simply multiply करेंगे चुकि हम लोग जानते हैं one year में 12 month होता है और वह हर महिने जमा कर रही है इंगले सी 345 रूपीज तो 345 को 12 से multiply करेंगे तो आपके पास आजाएगा 4140 रूपीज इसमें आप ये भी पता कर सकते हैं कि वह उन्होंने कितना extra रूपीज दिया चुकि 4000 लिया था और 4140 रूपीज लोट आया है तो इसका मतलब है 100040 रूपीज जो है interest के रूप में दिया होगा वही आप इससे पहले पढ़े थे कि extra amount जो है वो interest का राता है एक दूसर सवाल है जहांसी एंड हर सिस्टर तोक ए लॉपीज 21,000 तो बाई ए लॉग बोट दे पेड बैक ए टोटल अफ रूपीज 23,520 इन वन यार how much did they pay back every month ये दोनों मिलके 20,000 रूपीज लॉग बोट यानि लक्री का बोट बनाने के लिए लिया है और यह नों ने पेड जो किया वो भी दे दिया गया है 23,520 तो difference भी आपको पता ही है जिसको minus करके आप difference निकाल सकते हैं वो interest हो जाएगा लेकिन यहाँ वो नहीं पूछ रहा है यहाँ पूछ रहा है कि every month कितना लोटाना होगा इनको चुकि one year में लोटाना है one year में हम लोग जानते हैं कितने month होते हैं 12 month होते हैं तो जो amount यह लोटा रहे हैं उसको one year यानि 12 से हम लोग divide करेंगे ताकि every month कितना लोटाना है यह पता चल जाएगा यही हम EMI के रुप में आपको बताये थे कि monthly installment इनका लिया जाएगा और 12 से divide करने के बाद आपको 1960 आएगा यह अपर रफ में आपकर लिजेगा तो यही जो है इनको every month पे बैक करना होगा यहाँ आप interest भी निकाल सकते हैं अलग से कि इन्होंने 21,000 लिया था 21,000 माइनस कर लिजे 23,000 में से कितना आजाएगा 2520 यह एक्ष्टा जो है interest है यह अलग से है यह पूछा नहीं जा रहा है फिर भी आप पता कर लिजे आज आपने मेंकर बैंक के बारे में जाना सिंपल बैंक के बारे में भी जाना लोन इंट्रेस्ट और EMI के बारे में जाना और सिंपल कैलकुलेशन से आप उनके सवालों का जवाब दिए अब आगे का जो चैप्टर है जो फिसर उमेन है वो एक ड्राइ फिस फैक्टरी जो लगा रहे हैं उसके बारे में हम लोग आगे के चैप्टर में पढ़ेंगे और नेक्ट वीडियो में उसकी जानकारी हासल करेंगे तब तक के लिए धन्यवाद